मैं आयरन मैन आपके लिए पढ़ रहा हूँ। प्रश्न तीन, निम्न कथनों को कारण सहित स्पष्ट कीजिए। एक, स्त्रियों के जीवन से जुड़े विभिन्न पहलुओं पर विचार करने वाले अनुसंधान कार्य प्रारंभ हुए। उत्तर, एक, इतिहास लेखन में पुरुष प्रधान दृष्टिकोण का प्रभाव था। सीमा बोवा नामक फ्रांसीसी विदुषी ने इतिहास लेखन में स्त्रीवादी भूमिका प्रस्तुत की। दो, इसके कारण स्त्रीवादी इतिहास लेखन में स्त्रियों का समावेश किया। तीन, इतिहास लेखन के क्षेत्र में अपनाए गए पुरुष प्रधान दृष्टिकोण पर पुनर्विचार करने पर ज़ोर दिया। सीमा बोवा की स्त्रीवादी भूमिका के कारण स्त्रियों से संबंधित नौकरी, ट्रेड यूनियन तथा स्त्रियों के पारिवारिक जीवन से संबंधित विभिन्न पहलुओं पर विचार करने वाला अनुसंधान शुरू हुआ। दो, फूको की लेखन पद्धति को ज्ञान का पुरातत्व कहा है। उत्तर, एक, माइकेल फूको ने कालक्रमानुसार इतिहास की अखंड रचना करने की पद्धति को दोषपूर्ण सिद्ध किया। दो, उसके मतानुसार अंतिम सत्य तक पहुँचना पुरातत्व का उद्देश्य न होकर भूतकाल की स्थितियों के अंतर अर्थात परिवर्तनों का स्पष्टीकरण करना पुरातत्व का उद्देश्य होता है। तीन, फूको ने ऐतिहासिक स्थितियों के अंतर के स्पष्टीकरण पर अधिक बल दिया, इसलिए उसने अपनी लेखन पद्धति को ज्ञान का पुरातत्व कहा है।
Subscribe, Mahanotes India for more answers.